Hello everyone, welcome to Kitchen Champ. आज हम बनाएँगे आंवले का खट्टा मीठा आचार। ये बहुत ही स्वादिष्ट और हेल्दी बनेगा। तो हम इन्हें बिना तेल और बिना धूप के बना करके तैयार करेंगे। झटपट से ही तैयार हो जाएगा और इस अचार को कई महीनों तक खा सकते हैं, ये ख़राब भी नहीं होगा। तो फिर चलिए शुरू करते हैं। अभी यहाँ पर मैंने ढाई सौ ग्राम आंवले ले लिए हैं। आंवले आप अपने हिसाब से ले सकते हैं। अच्छे से इन्हें साफ़ करके और पानी पोंछ लिया है इनका। तो आंवले हमारे एकदम से साफ़ होने चाहिए, इनके दाग धब्बे नहीं होने चाहिए ताकि अचार हमारा लंबे समय तक चले। अब यहाँ पर मैंने कढ़ाई के अंदर दो गिलास पानी डाल दिया था, पानी अच्छे से उबल चुका है। अब हम एक ऊपर छलनी रखेंगे और सारे आंवले इस छलनी के ऊपर डाल देंगे। तो आप इन्हें उबाल भी सकते हैं सीधे पानी में, लेकिन हम छलनी में इस तरह से भाप में पकाएँगे ना तो इनके अंदर पानी ज़्यादा नहीं जाएगा, बस भाप बनेगी ना वही पानी जाएगा और वो पानी हम जब हम पकाएँगे तो इनका उड़ जाएगा। तो इसलिए इस तरह से अचार हमारा लंबे समय चलेगा छलनी के ऊपर इन्हें भाप में पकाने से। तो अब यहाँ पर लो टू मीडियम फ्लेम पर मैंने पकाया है, इन्हें पकते हुए पंद्रह मिनट हो चुके हैं, ये सॉफ्ट हो गए हैं। मैंने एक प्लेट में इन्हें निकाल लिया है और अब इस तरह से सभी की कलियाँ अलग अलग कर लेंगे। तो सभी की कलियाँ मैंने अलग कर ली हैं और जो गुठली है ना उन्हें हटा दिया है। अब गैस के ऊपर मैंने एक पैन रख दिया है। अब हम डाल देंगे एक चम्मच घी, आप ऑयल भी डाल सकते हैं, और गैस ऑन कर देंगे, घी को गर्म होने देंगे। तो घी हमारा गर्म हो चुका है। अब हम डाल देंगे एक चम्मच सौंफ और आधा चम्मच मेथी दाने और एक चम्मच कलौंजी डाल देंगे और आधा चम्मच हींग डाल देंगे। हींग डालने से बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा अचार के अंदर। अब हम फ्लेम लो रखेंगे और लगातार चलाते हुए इन मसालों को कुछ सेकंड तक के लिए सेक लेंगे, इन्हें भून लेंगे। तो इन्हें काला नहीं करना है, थोड़ा सा इन्हें सेकना है। तो अब यहाँ पर मैंने इन्हें 10 से 15 सेकंड तक के लिए भून लिया है। अब हम एक बार गैस ऑफ कर देंगे बीच में, क्योंकि मसाले डालेंगे वो जल सकते हैं। आधा चम्मच हल्दी पाउडर डाल देंगे और आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे और अब डाल देंगे आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डालने से कलर प्यारा सा आएगा। मसालों की क्वांटिटी आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो अभी घी गर्म है, गरम गरम घी में ही मसालों को कुछ सेकंड तक के लिए भून लेंगे। तो मैंने लगातार चलाते हुए इन्हें 10 से 15 सेकंड तक के लिए मसालों को भून लिया है। अब हम हमारे आंवले डाल देंगे और फिर से गैस ऑन कर देंगे। अब हम लगातार चलाते हुए इन्हें मसालों के साथ मिक्स करेंगे और थोड़ी देर के लिए पकने देंगे ताकि सभी मसाले इन आंवलों के अंदर मिक्स हो जाएं, घुल मिल जाएं और आंवलों के अंदर जो नमी थी ना वो भी ख़त्म हो जाए। तो अब यहाँ पर मुझे चलाते हुए एक मिनट हो गया है। तो सभी आंवलों के अंदर जो मसाले हैं अच्छे से मिक्स हो चुके हैं। अब यहाँ पर नमक डालेंगे। तो नमक पहले नहीं डालना था क्योंकि आंवले ज़्यादा सॉफ्ट हो जाते, इसलिए नमक बाद में ही डालना है। तो मैंने यहाँ पर एक चम्मच भर के नमक डाल दिया है। नमक थोड़ा अचार में ज़्यादा ही पड़ता है ताकि वो लंबे समय तक चले, ख़राब ना हो। और थोड़ा सा सेंधा नमक भी डाल दिया है, आप काला नमक डाल सकते हैं। नमक को अच्छे से मिक्स कर देंगे।
अब यहाँ पर डाल देंगे डेढ़ सौ ग्राम बारीक कट किया हुआ गुड़। तो मैंने ढाई सौ ग्राम आंवले लिए थे और डेढ़ सौ ग्राम गुड़ डाला है। अब गुड़ की जगह चीनी भी डाल सकते हैं, लेकिन गुड़ डालने से जो हमारा अचार है वो हेल्दी बन जाएगा। तो अब यहाँ पर हमारा जो गुड़ है वो पिघल चुका है। तो पिघलने के बाद में आधा मिनट तक के लिए लो फ्लेम पर लगातार चलाते हुए इसे मिक्स करते रहेंगे ताकि मसाले और आंवले सभी मिक्स हो जाएंगे। तो अब यहाँ पर मैंने इसे आधा मिनट तक के लिए पका लिया है। तो अब और ज़्यादा नहीं पकाएंगे क्योंकि ठंडा होने के बाद में और भी गाढ़ा हो जाएगा। तो अब हम गैस ऑफ कर देंगे। तो अचार हमारा बिल्कुल तैयार है। आप इसे रोटी के साथ, पराठे के साथ, पूरी के साथ खा सकते हैं। ये बहुत ही स्वादिष्ट बना है और आप इस तरह से एक बार ज़रूर से बना के देखिएगा, आपके पूरे परिवार को बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा ये। और इसे बनाना तो बहुत ही आसान है और आप इसे साल भर के लिए स्टोर कर सकते हैं, ये ख़राब भी नहीं होगा। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, ताकि जब भी मैं नया वीडियो अपलोड करूँ आपके पास नोटिफिकेशन तुरंत पहुँच जाए। फिर मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।